फ्रेंड्स, वेलकम. पानी में हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, एक बादियान का फूल, डेढ़ छोटा चम्मच नमक। नमक, जीरा और बादियान का फूल डाला हमने पानी में। अब हम इसमें डालेंगे एक कप धुले हुए चावल। पानी से सिर्फ़ इसको वॉश किया है। अब हम इसको 90 परसेंट बॉयल करेंगे चावलों को। तो पूरे चावल डाल दिए पानी में। इसमें हम डालेंगे वन बाय थ्री कप जितना तेल और तेल में हम डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच जीरा। जीरा को थोड़ा तेल में पकने दें। अब हम इसमें डालेंगे चार बेबी potatoes जिसको मैंने आधा काटा है, दो हिस्से किए हैं, एक आलू के तो ये टोटल चार आलू हैं। इनको हम पाँच मिनट हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे। थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहें और पाँच मिनट तेज़ आग पर इसको थोड़ा भून लें। आलू का पानी सूख गया है तेल में तो अब हम इसमें प्याज डालेंगे। एक बड़ा प्याज जिसको मैंने फिंगर स्लाइसेस में काटा है, आलू के साथ डाल देंगे और प्याज को गोल्डन ब्राउन फ्राई करना है। जब तक प्याज गोल्डन ब्राउन फ्राई हो तब तक आलू भी गल जाएँगे। थोड़ी थोड़ी देर में चम्मच चलाते रहें ताकि ये बराबर पकें। जैसे जैसे प्याज पकेगी वैसे वैसे नरम होती जाएगी, कम होती जाएगी साइज़ में। प्याज देखें गोल्डन ब्राउन हो गई है, सुर्ख हो गई है प्याज। और मैं आपको दिखा देती हूँ, टूथपिक डाल के देखें और आलू भी गल गए हैं। ये देखें अंदर टूथपिक जा रही है। तो 90 परसेंट आलू पक गए हैं, बस थोड़ा और पकाना है इसको। वो हम टमाटर के साथ इसको पका लेंगे। एक बड़ा टमाटर मैंने काटा है, इसको डालें और टमाटर को भी अच्छे से भून लेंगे जब तक ये नरम नहीं हो जाता। इसमें रेसिपी में हम कोई पानी वानी नहीं डालेंगे, सिर्फ अच्छे से सारी सब्जियों को भून लेंगे। थोड़ी थोड़ी देर में टमाटर को हिलाते रहें। चावल बॉयल हो गए हैं तो इसको हम छान लेते हैं स्ट्रेनर में। चावलों को छान के एक साइड पे रख दें जब तक हमारी सब्ज़ी तैयार हो। ये देखें टमाटरों ने अपना पानी छोड़ा है और गल भी गए हैं ऑलमोस्ट। बस थोड़ी देर और पकाना है टमाटरों को।
अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो मसालों में है आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक टेबल स्पून sindhi biryani मसाला। तो अब हम इसमें डालेंगे नमक, लाल मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर और बिरयानी मसाला। मसालों के साथ आलूओं को थोड़ी देर भून लेंगे। एक मिनट तक भून लें ताकि मसाले तेल में पक जाएं। इससे कलर और जायका दोनों बढ़ते हैं सब्ज़ी के। तो मसालों को मैंने भून लिया दो मिनट तक। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून, एक टेबल स्पून दही, बाज़ार का गाढ़ा दही, एक छोटा चम्मच लेमन जूस, नींबू का रस डालें एक छोटा चम्मच। ये मैं बॉटल वाला इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो फ्रेश भी डाल सकते हैं। दही के साथ थोड़ी देर पटा आलूओं को हिलाते रहें ताकि दही फटे नहीं और अच्छे से मिल जाए सब्जियों के साथ। तो हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है पूरी। अब हम इसमें आलू डालेंगे इसके ऊपर। ये देखें कितना ज़बरदस्त कलर आया है सब्ज़ी का और आलू भी पूरे गल गए हैं। अब हम इसमें चावल डालेंगे जो हमने बॉयल करके साइड में रखे थे। तो इसके ऊपर चावल डाल दें और इसे ढक दें। ढक के इसको दम दें। पाँच मिनट तक लो गैस पे इसे पकाएं। पाँच मिनट के बाद हम मिलते हैं, फिर इसे सर्व करेंगे। फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो गए हैं, अब हम इसको सर्व करते हैं। ये देखें ज़बरदस्त बिना कोई हमने पानी डाले हुए सब्जियां पूरी गल गई हैं और अच्छे से कलर भी आया है हल्दी की वजह से। तो इसको सर्व करते हैं प्लेट में। Friends, thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. अगर पसंद ना आए वीडियो तो डिसलाइक करें और अगर पसंद आए तो लाइक करें। Thank you for watching. Your views matters a lot. Thank you.